अब ये तो सहर की व्यवस्ता रही है अब बुद्धी से विभा करके हालत ये हो गई के पुरण्यनी रोग है तो पुरण्यन रोग है इसका क्या मतलब हुआ ये जो हमारी मती है वही बन गई इसरी मती हमारी धर्म पत नहीं तो अब बुद्धी के सारे पर हम लोग नाच रहे हैं हमारी बुद्धी ने कह दिया कि चलो कथा सुने आगे तो आप चले कथा सुनने आगे और बुद्धी ने कह दिया रहे बेही सब कथा हैं हम सब सुनी काई कूं समय बरबाद करो, तो नहीं आए, कथा में कीर्तन हो रहा है और बुद्धी ने कह दिया चलो थोड़ा नाच लिया जाए, ठुमुक ठुमुक के नाचने लगे, अब बुद्धी ने कह दिया नहीं नहीं आसरम वाली बात है, नाचना नहीं जाने ठीक लगेगा, क्य तो जैसा जैसा बुद्धी कह रही है, आप वैसा ही वैसा कर रहे हैं, बुद्धी का ही निर्णे आप मन रहे हैं, तो ये वो ही है देवी जी जिसके जारे पर सारे पुरण्यन नच रहे हैं, बोलो रादेवी ने तो रही सहर की ब्यवस्था, अब ये जरादेवी जी कौन भाई जिससे कोई विवाह करना नहीं चाहता बोले उस जरादेवी का नाम है ब्रद्धावस्था बोलो है कोई संसार में जो बुड़ा होना पसंद करें कोई पसंद नहीं करता जरा नाम बुड़ा पा ब्रद्धावस्था को कोई पसंद नहीं करता तो बड़्दा बस्ता बड़ी दुकी मारा हमको कोई अपना नहीं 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 चाहता तो हम कहां जाएं चंडवेगने का हमारे पास आओ हम तुम्हें उपाय बताते हैं मेरे पास गंधर्वों की एक सेना है 360 काले और 360 गोरे तो काले गोरे सेनिक कौन है संबत सरो चंडवेगह यह जो काल चक्र है वही चंडवे गंधर्वराज है जिसके पास दिन और रात रूपी काले और गोरे सेनिक है दिन हैं गोरे सेनिक और रात्री काले रात्री सब्द इस्त्री लिंग है तो काली काली गंधर्वियां और गोरे गोरे गंदर्व यही 360 गोरे और काले सैनक और सैनकाओं के सहयोग से जरादेवी ने सारी सैना को सेहा और पुरंजन के सहर पर आक्रमन बोल दिया पकड़ के लाओ पुरंजन को हम लोग सब पुरंजन है इस पुरी में कब आक्रमण हो गया जराल माने बुढ़ापा ब्रधावस्ता जब सारी सेना के साथ आक्रमण हो रहे हैं पर हमको कहां बता चल रहा है सेनिक सम्मरते जा रहे है बुढ़ापे में क्या होता है आँखों से दीखना बन एक सेनिक मारा गया दीरे दीरे अब कानों से भी सुनना बंद दूसरा भी गया अब दीरे दीरे पैरों से भी चलना बंद ये भी गया अब दीरे दीरे लेना देना भी वो जब काल देवी का जरा देवी का आक्रमण होगा तो सब धंडे पड़ जाएंगे और पुरंजन को बताई नहीं चला कि आकर्मन सहर पर हो गया वो महलों के भीतर सो रहे है इसी प्रकाँ आप और हम भी महलों में सो रहे हैं किसी को पता चलता है कि बुड़ा पाख कर्मन हो चुका है आपने अपने जीवन की बहुत सी तारीकें याद कर रखी होंगी कौन सी तारीक में पैदा भई बता सकते हो किस तारीक में साधी करी बता सकते हो किस तारीक में बच्चे पैदा होगे वो भी बता सकते हो पर किसी बुढ़े से पूचा जाए बाबा किस तारीख में बुढ़े भैए बोलो कोई बता सकता है बुढ़े सब होते है पर कब होगे किस तिथी में होगे बुढ़ापरे की तारीख कोई नहीं जानता है क्योंकि ब्रदधावस्ता धीरे-धीरे इस ढंग से आक्रमन करती है कि हमको पता है नहीं चलता कि आक्रमन कब हो गया कि सरीर पर जब जरादेवी का आक्रमन हो जाएगा सारी इंद्रियां सितल हो जाएगी मुँपूपला हो जाएगा बाल सपेद हो जाएगे और फिर भी डंडा लिये गुमते फिरोगे आसा का पिंड संसार का फिर भी नहीं जूटता इसलिए गोबिन्द का बजन करो तो जरादेवी ने महलों में भीतर गुसके पकड़ लिया पुरण्यन और इसी प्रकार से हम एक पुरी से दूसरे पुरी में पुरण्यन गुमते फिर रहे हैं पर जहां से आए हैं वहां लोटने का ध्यान ही नहीं हरे भाई आप सूरत से आए हो अपना घर छोड़ करके सुक ताल अब आराम से रहो घुमो फिरो दोलो कहीं भी जाओ चलो यहां तक आए एक दिन हर द्वार भी घुम आते हैं रिसी के से लोल आते हैं सब जगे घुमो पर घुमने भिरने के बाद घर तो कम से कम याद रखो कि लोटके घर भी पापिस पहुचना है जो यातरी घर कोई भूल जाए वो तो भटक जाएगा पागल हो जाएगा ऐसी हम सब पुरंजन जिस घर से निकले हैं उस घर को भूल गए इसलिए भटकते भिर रहे हैं आज मानव सरीर मिल गया हो सकता है फिर लुड़क जाएगे अरे मानव सरीर के बाद तो आप दिमानी से घर लोट सकते हो परन तो नहीं लोट पाए तो फिर भटक जाओगे चोरासी सहरों में चोरासी लाग सहर है परणाम क्या होगा पुरंजन भी भटक रहा था कभी किसी देह में कभी किसी देह में घर बापिस कब पहुचा जब पुराना मित्र ही पंडित बनके आ गया हाथ पकड़ के जम जाने लगा तू मेरा साथी है मेरा मित्र है और घर से गुमने निकला था अभी तक घर नहीं लोटा चल अपने घर तब जब ग्यान हुआ तो पुराना साथी के साथ घर गए ठीक इसी प्रकार हम लोग तब तक भटकते रहेंगे जब तक परमात्मा स्वैम ही किसी स्रेष्ट संत सद्गुरू के रूप में प्रगट होके पढ़ा रहें और हमको हाथ पकड़के समझावें घर की याद दिलावें माया के ओपुजारी आगे की कुछ खबर है इस घर से और बढ़कर एक दूसरा भी घर है जब अपने घर की याद दिलाता है कोई संत कोई सद्गुरू तो सतसंग में जब घर की बातें सुनते हैं तब घर याद आता है और ये पुरण्यन रूपी जीवात्मा सब प्रबंच को जोड़ करके अपने साती के साथ घर लोट जाता है इसलिए परमात्मा किस रूप में आये अभिग्यात पंडित जयद बनके आया था पुरण्यन को लेने ऐसे ही परमात्मा मुरली मनोहर बनके नहीं आयेगा न जाने के बेज में नाराइन में लेजाए पुरण्यन नहीं पहँचान पाया अपने साथी को पर अभिग्यात पहँचान गया ऐसे ही परमात्मा सदगुरू के रूप में बेश बदल कर आता है गुरू साक्षात परद्रम मिन आत्म ज्यान करने आया है कि तूँ क्या है और अपने को क्या समझे बैटा है का बठकता फिर रहा है परदेश परदेशी ही होता है घर घर ही होता है और जब तक हम परदेशी घर नहीं पहुंच जाएंगे, तब तक विस्राम कभी नहीं मिलने वाला है, घर जौंपड़ी का भी होगा तो चेन की नीद आएगे, अपना घर है, और परदेश की सुपधाय तो दो-चार दिन की है, दो-चार दिन तो अच्छा लगता और चेन घ घर में मिलता है, ऐसी जब तक हम लोग अपने घर को याद करके घर नहीं पहुंचेंगे, तब तक जीवन में किसी जीव को कभी विस्राम मिलने वाला नहीं है, बोल भक्तवत्सल भगवानुति, इस बात को सुन करके तो प्राचीन बर ही गदगद हो गए, नारजी से बोल गुर्देव, आपने तो मेरे घर की याद दिला दी, मैं कौन हूँ, क्या हूँ, आपने पहचान करा दी, नारजी प्रसंद हो गए, आसीरबाद दिया और प्रस्थान किया, शुखदेव जी कहते हैं, राजन, इनी प्राचीन बर ही के दस पुत्र प्रचेता गण हो गए, जिन प्रचेता गणों ने कठोर तपस्या करके नारजी से एक दिन पूछा, बाबा ये बताओ, भगवान को सबसे जल्दी प्रसंद करने का उपाई क्या है, नारजी कहते हैं, तीन बातें जीवन में उतार लो, प्रभू तुरंत प्रसंद हो जाए, तीन बातें कौन कौन सुर्वेंद्रियो पसांत्याच तुष्यत्यासु जनारधनृ सरवेंद्रयोप शांत्याच तुष्यत्यासु जनार्दन जनार्दन आशु तुष्यति वगवान सीग प्रसन हो जाते हैं कब पहला सुत्र सरवभूतेसु धयया जीव मात्र पर दयाकर प्राणी मात्र पर ब्यक्ति विसेस पर या जीव विसेस पर दया करोगे तो मोह के बंदन में बन सकते हो और सरवभूतेसु धयया जितना प्यार हम अपने बच्चे से करते हैं उतना ही प्यार प्रतेक बच्चे से हो जाए तो प्रेम व्यापक हो जाएगा प्रेम जब अनंत हो गया तो रोम रोम जंत हो गया प्रेम सीमित होगा तो बंधन में बंधेगा और अनंत हो जाएगा तो प्रभु प्राप्ती का मार्ग प्रसस्त करेगा यही अंतर है सरव भूते सूदेया पहला सुद्र दूसरा प्रभु ने जो भी दिया है जितना दिया है जैसा भी दिया है उसमें संतुष्ट रहे अगवान की बड़ी क्रपा है प्रभु की क्रपा का अनभव करके संतुष्ट करे हम लोगों की आदद क्या है जो मिला है वो नहीं दिरता जो मैं नहीं मिला है वस उसी को ताक्ते रहते हैं ये और मिल जाए जीवन में उसका कोई अंच नहीं आप से उपर भी बहुत हैं और आपके नीचे भी बहुत हैं तो आप नीचे वालों को देखो तो तुम्हें अपनी उचाई का पता चल जाएगा कि हम कितने उचे हैं पर हम लोग नीचे देखते ही नहीं हम तो उपर ताक्ते रहते हैं इसलिए असंतोस व्यापता रहता है संतुष्टिया येन तेनवा भगवान ने बहुत दिया है ये सदा अनुभव करो लाखों लोग जंसार में अंदे हैं भगवान ने उन्हें आख नहीं दी भगवान ने आपको तो दुबढ़िया आखे दी हैं दुनिया को देख रहे हो तो उन लाखों अंदों से आप सरेष्ट होगे कि नहीं आपकी उचाई आपको कब दिखाई पड़ी जब हजारों अंगों पर ध्यान गया लाकों बहरे हैं जुनें नहीं सकते आप तो भगवान की गता प्रेम से जुन रहे है कान दी है ठाक गुर्जी लाकों लगणे हैं चलनी पाते गजट रहे हैं बिचारे तुम तो दौड लगाए रहे है अरे स्वस्त मनुष से सरीर मिला है तो समझ लो आप लाकों से नहीं करोणों से स्रेष्ट हो अब लाकों करोणों से भगवान ने तुम्हें स्रेष्ट बनाया सुन्दर बनाया सारे अंग आपके स्वस्त है तो आप कितने उंचे पर बैठे हो जारा सोचो एक व्यक्ति का पैर इतना बड़ा था कि उसके नम्मर का कहीं जूता ही नहीं मिलता था इस पेसल उसे बनवाने पड़ते थे एक दिन अचानक उसका जूता खो गया कहीं गिर गया तो अब दुकान दुकान में ढूंडता बेरे भाईया जूता मिल सकता है लोग पैर देखते ही हाँ जोड़े लेते हैं माप करना ओडर दे जाओ तो बेवस्ता कर देंगे नहीं मिलने भाई कई दुकाने ढूंडी अंत में दुकी होके दुकान में बैठा बैठा बोला भगवान ने मेरे साथ कितना अन्याय किया ऐसा बड़ा पैर बना के रख दिया मैं परिजान हो रहा हूँ यूता ही नहीं मिल रहा बड़ बड़ाता हुगा भगवान को उल्टा सीधा बोलता हुगा जैसी बाहर दुकान के निकला तो एक व्यक्ति के पैर में लकवा मार गई थी हाथों से घजटता हुआ जा रहा था जड़क तो या उसे उसने ध्यान से देखा उत्रंद बुला है प्रभू बड़ी कृपा करी मेरी उपर कम से कम पैर तो दिये है बोरे बले जैसे भी सही पैरों पर तो चल रहा हूँ घजटना तो नहीं बढ़ रहा हरे प्रभू आपकी बड़ी कृपा है तो जब अपने से नीचा दिखाई पड़ा तो अपनी हुचाई का पता चला है इसलिए संतुष्टिया येनके नवा जो दिया है प्रभू की उस कृपा का अनुभव करो और तीसरा सुत्र सरवेंद्रियोग पशान दिया चाहिए इंद्रियों को चाहे जितना जीवन भर विशे भोग कराओ कभी बेराग्यो होने वाला नहीं है इनमें संयम के कोड़े ही मारने पढ़ेंगे तब ही ये गोड़े बज़ में होंगे बोलो राधे राधे तो सैयम के साथ इंद्रियों को बशी भूत रखे इन तीन वातों का जो अब्यास करता रहे जनारदन आशत उश्यती प्रभू ऐसे साधकों पर बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते है इसके साथ ही चतरुतिसकंद संपन्द बोल भक्तवत सल भगवान की जए आईए पंच मसकंद में प्रविस करते हैं पर पहले भगवान का नाम स्मरण करने ताकि थोड़ा सी उदासी इंताज चली जाए और जो सा जाए भगवन नाम की महमा से देखो भगवान का जो नाम है ना वो हाजमुला की गोली का काम करता है वो जन जादा हो जाए तो एक खत गोली गटक लेना है तो पच जाए तो भगवन नाम से सारा सत्संग का सुना हुआ इर्दयंगम हो जाता है जम हो जाता है इसलिए आईए प्रेम से गाईए अरे मैं तुझ अपू सदा तेरा नाम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया करो मैं हो द्वार खड़े है भक्त तुमारे अपनी दया के खोलो द्वारे अपनी दया के खोलो द्वारे अपनी दया के खोलो द्वारे पूरन हो सब काम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया करो ते अरी राद है बजन कीर तन गाओं मैं तेरा बजन कीर तन गाओं मैं तेरा क्रेश्न क्रेश्न स्री राम दया लू दया करो मैं तो जपू सदा तेरा नाम दया लू दया करो क्रेश्न कीर तो जपरो मैं तो कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. सादु संत की संगति देना, नाम अपने की रंगति देना, नाम अपने की रंगति देना, नाम अपने की रंगति देना, दास बना लो घन जयां, दयालो दया करो, मैं तो जब तू सदा तेरा नाम दयालो दया करो, मैं तो जब पू सदा तेरा नाम दयालो दया करो, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल हरी हरी बोल हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल, हरी बोल बोलबंशीवारे गीजे, अक्त बत्सल भगवान कीजे, जै जै सीरा दे पंचमसकंद में, मनु महाराज के दुतिय पुत्र प्रियब्रत का चरित्र है, बड़े प्रतापी प्रियब्रत थे, महाराज प्रियब्रत ने विचार बनाया की रात्री होनी ही नहीं चाहिए, रात होते ही जब खर्राटे बजा के सोते हैं, पूरे बारा घंटे बरवाद कर देते हैं, इसलिए इन्होंने एक तेजों में रत का निर्मान किया, अब प्रतवी की साथ प्रदिक्षणा करी, तो साथ दिन तक दिन ही बना रहा रात्री भई नहीं, ब्रमा जी दोड़े दोड़े आया, अरे बेटा ऐसा न करो, रात्री मैंने दी है लोगों को विश्राम देने के लिए, प्रकृती की कोई भी वस्तू व्यर्थ नहीं है, उसका ओप्यो करना ठीक से सीखे, समझाने पर प्रियब्रत मान गए, अग्रह त्याग दिये, पर इनके प्रताप से प्रतिवी में साथ दीप और साथ समद्रों की रचना होगा, प्रताम द्वीप है जम्मू दीप जिसके हमावरा बासी है, इस जम्मू दीप के राजा प् नो पुत्रों को जन्म दिया, और अंत में जम्मू दीप के नो खंड करके बच्चों में बटबारा कर दिया, पहला खंड बना अजनाव खंड, राजा बने नाभी, मेरू देवी कन्या से विभा करके, इनके घर साक्षाद भगवान रिशव देव जी का प्राकट्टि हु राज्य में पानी बरसाना बंद कर दिया, रिशव भगवान ने योगवल से अपने आपई पानी बरसा लिया, इंद्र को बड़ी लाज लगी, अपनी बेटी जयंती का विभा रिशव भगवान से कर दिया, उम्मा फिस मांग लिए। इंद्रपुत्री जयन्ती से विवा करके रिश्वदेव जी ने सो पुत्रों को जन्म दिया सबसे बड़े बेटे का नाम था भरत वो इतना प्रतापी हुगा कि इस अजनाव खंड का नाम उसके नाम से भारत वर्स हो गया आशित देनेदं बरसं भारतं इति व्यपदिशंती रिश्वदेव जी ने सब बच्चों को बैठा करके दिव्य उपदेश दिया मानवतन की महमा बस समझाई और अंत में परमहंस बनके भीचर लो कर लिए पागलों की तरहें नगना बस्ता में घूम रहे हैं लोग इने पागल समझ के पत्थर मार रहे हैं दुनिया की द्रश्टी में तो पागल बने डोलते थे परंत इनकी अंतरिस्तिती इतनी उची थी कि आठों सिद्धियां इनके आगे पीछे हाँ जोड के घूमती थी महाराज हमें दासी बना लो हमें सेवा का अवसर दो हाथ जोड तीन तीन सिद्धियां और रिशब देब जी ने किसी सिद्धि को स्विकार नहीं किया अजब को बगा दिया जाओ जरूरत नहीं क्यों संत को सिद्धियों से दूर रहना चाहिए क्योंकि संत को यद सिद्धि मिल गई तो सिद्धि से पर प्रसिद्धि बढ़ गई सिद्धों को प्रसिद्ध होने में देर जोड़ी लगता है सिद्धियां क्या है छोटे बन जाना बड़े बन जाना अलके हो जाना भारी हो जाना ये सब सिद्धियों के चमतकार है अश्ट सिद्धि होते हैं अनमाजी के बाद सारी सिद्धियां अश्ट सिद्धि नवनिदि के दाता देने वाले हैं सिद्धियों के नाम अनिमा, महिमा, गरिमा, लगिमा, प्राप्ती, प्राकाम, इसत्व, वसुत, एते, चाष्ट, सिध्धय, यह आठ सिद्धिया अनिमा माने अनू के बराबर बन जाना महिमा माने पहाड जैसा हो जाना गरिमा माने भयंकर भारी हो जाना बजन्दार लगिमा माने फूल से भी हलके हो जाना ये सब चमतकार सिद्धियों में है अनमाजी माराज ने दिखाए लंका में जाते जम्य मसक समान रूप कभी धरी मच्छर जैसे कनक भूदराकार जरीडा पाड जैसे जही किर चरन दे हनुमंता चले उसोगा पाताल तुरंता जिस परवत पर पादप्रहार करते हैं वो पाताल में घुश जाबे इतने भारी हनुमान जी और इतने भारी हनुमान जी अब असोगवाट का के पल्लबों में छुपे बैटें पत्तों के बीच में पत्ता भी ने तूट रहा लगिमा हलके हो गया सारे चमतकार हनुमान जी के पास हैं परंत बिरले ही कोई संत होते हैं जो सिद्धियों को भगवत सेवा में लगावें प्राया लोग अपनी प्रसिद्धी में जाना लग जाते हैं जहां सिद्धी मिली के अपनी प्रसिद्धी बढ़ाई अरे माराजी बड़े चमतकारी माराजी बड़े चमतकारी दुनिया पीचे पड़ जाती है चमतकार को नमस का और जहां प्रसिद्धी जगत में फैली कि संत फिर अभिमान में गर्शित हो जाते हैं और जहां अभिमान ने पकड़ा तहां जिस साधक का पतन प्रारम हुआ तो सिद्धी से प्रसिद्धी प्रसिद्धी से अभिमान अभिमान से पतन इसलिए अच्छा ही है कि सिद्धी से ही दूर रहू चक्र में नपड़ा चमतकार तो जादुगर भी बहुत दिखाता है संतों को चमतकार के चक्र में नहीं पढ़ना चाहिए कोई जादुविद्या देखा कि अपनी कीरती थोड़ी बढ़ानी है एक संतों उनकी बहुत कीरती हो गई तो परिशान हो गए दुखी होके बोले मान बढ़ाई जब से आई तब से किस्मत भूटी दुनिया तो मान बढ़ाई के लिए रो रहे है हमारी बढ़ाई है हमारी प्रतिष्ठा बढ़ाई प्रतिष्टा से संत दुखी हो गए मान बढ़ाई जब से आई तब से किस्मत भूटी क्यों स्वामी स्वामी बजने लागे लगन राम से जूटी स्वामी जी स्वामी जी करके जब देखो तब हला ही मचा रहता है हमारे हाँ भगवान के भजन में मन ही नहीं लगता जब देखो तब भीड़ तो संत मान बढ़ाई से बचते हैं इसलिए छुपते हैं आजकल बले ही छपते हों और प्राया संत छुपने का प्रयास करते हैं ताकि दुनियादारी से दूर है बोलो रादे रादे इसलिए यही शिक्षा देने के लिए सिद्धियों को ठुगरा दिया रिशब दे चलिए अंज में परमपद प्राप्त किया रिशब नंदन भरत बने सम्राठ पांच पुत्र हुए इनके बड़े को सत्ता सौंप करके भरजी भजन करने चलिए पुलास्रम में भजन करते करते एक दिन गंड की नदी में इस्नान करने गए इस्नान करने के बाद सुर्य भगवान को जल देने लगे उसी वक्त एक गर्भवती मरगी पानी पीने आएगी नदी किनारे मरगी पानी पी रही थी और सेर ने दहाड मार दी मरगी ने धबड़ा करके छलांग मारके नदी पार करने लगई जैसी उसने जोड़ की छलांग मारी तो उसके गर्ब का सिसू पानी में पैदा हो गया पैदा हो बच्चे को करके मरगी का प्राणांत हो गया वो भी मर गई विचारी भरत जी ने जब देखा तो दया गई मार छलांग उस बच्चे को गोद में उड़ा करके आस्रम में ले आए इस बिचारी की मैया तो मर गई अब बच्चा चलो हम भी पाल लेते हैं तो कुटिया में रहकर के जंगल में भरत जी भजन भी करते हैं और बच्चे का भी लालन पालन करने लगे पर कहते हैं मनी राम का कभी भरोजा न करे एक मिनिट में ये कहां धोका दे जाए मन की गती है अटपटी छटपट लखे न को जब मन की खटपट मिटे तो छटपट दरसन हो मन के हारे हार है मन के जीते जीत मन ही मिलावत राम से है मन ही करत भजी मादव से जुड़ जाए तो कल्यान का साधन बन जाए और संसार में भज जाए तो बंधन का करन बन जाए चाबी ये कही है इधर मोड़ दी ताला बंद इधर घुमा दी ताला खुल गया मन की चाबी भी ऐसी ही है मन माधव की तरह मुड़ तो मुक्ती संसार की तरह घुम जाए तो बंधन चीज ये कही है मन वही है भरत जी का मन मरग के छोने में अटक गया भजन भूलते गए मरग के प्यार में फसते गए एक दिन मरग का छोना भाग गया जंगल में पागल होकर कि दीवानों की तरह उसको ढूणने लगे कहां गया कहां गया रोने लगे बिलखने लगे बहुत ढूणने पर बच्चा नहीं मिला तो रोते रोते उसी के प्रेम में प्राण जाग दिन इतना प्रेम दिवाने हो गए अगला जनम मरग सरीर मिला क्योंकि मरग का ध्यान करके सरीर सुपा एक देवी जी फोटू खिचवाने गहीं इस्टूडियो में बड़ा भारी मैकप किया दो घंटे तक दर पड़के जामने सज समर के गहीं परन तो इतना दूर था इस्टूडियो कि पैदल पैदल दो किलो मीटर चलना पड़ा गर्मियों का मौसम था हवा भी बहुत तेज थी हानी तूफान चल रहा था सब सकल पर बजगे बार है और जाकर किसी देख कैमिरामेन के सामने जल्दी से फोटू किच दे दो घंटे तयार होके आई हूँ उसने का मैडम थोड़ा सा समाल लीजिए अपने केसों को हमको मत सिखा दो घंटे सजके ही आई हूँ तूँ तो जल्दी से फोटू किच अच्छा ठीक है खिच दिया फोटू और जब सामने फोटू आया तो बड़ी लाल पीली हो ऐसी सकल है मेरी सब विगाड़के रख दिया तेरे को फोटू खिच नहीं नहीं आता और बड़ी नाराज केमरा मैंन बोला मैडम मैंने पहले ही कहा था कि आप ज़रा समल के बैठीएगा और तुमने सुनी ही नहीं हमारी हरे ऐसे कैसे मैं दो घंटे समल के ही तो आई थी घर से केमरा मैंन बोला आप घर में कितना सजी इससे मुझे मतलब नहीं मेरे कैमरा के सामने कैसी थी मुझे उस छण से मतलब है क्योंकि जैसा कैमरा के सामने आप बैठे होंगी कैमरा का फोटू वैसा ही अनगूड गया और बुढ़ापे में अंतिम समय कहीं मती मलीन हो गई इधर उदर चिंतन चला गया तो जीवन का भोटू बिगड़ गया और जिन्दकी भर भटके इधर उदर पर अंत काल में यदा अपने मन को समाल लिया और अंतिम ख्षण समर गया चिंतन का तो समझ लो भोटू तमारा बढ़िया बन गया क्योंकि अंतिम ख्षण जिसके चिंतन में जाएगा पुनर जन्म का वही कारण बनेगा इसलिए अंते यामती सागती तो भोटू खिचराओ तो जरा समल के बैठ जाना चाहिए तो बढ़िया भोटू आवे टेड़ा मेड़ा न हो जावे ऐसी जब अंतिम ख्षण जीवन काव है तो सारे जीवन के सुबकर्मों का परिणाम उसी ख्षण समझ में आता है याद बोट्षण बन गया तो जीवन बन गया और बोट्षण कहीं बेगड़ गया तो जीवन सब बेकार हो गया जीवन बर का करा धरा सब चोपट हो गया अजामिल जैसा पापी अंत में थोड़ा समल गया दोके से ही सही कभी-कभी दोके से भी बढ़िया भुट्व किसे जाता है पता ही न चला फिर भी अजामिल का ऐसी भुट्वट्वढ़िया बन गया जा बड़े-बड़े बिचारे सिद्ध मात्मा जड़ब इसरी भरत जी जैसे जीवन बर भजन केते है मरते जमे मरग की याद आगे सब बरबाद हो और भजन करने वाले का पतन नहीं होता भगवान उसे आज नहीं तो कल समाल के रखते है भजन का ये प्रताब था कि मरग सरीर तो भले मिला फिसल तो गए और मरग देह में भी याद सब कुछ बनी रही इसलिए अब इन्होंने किसी से बात नहीं किरी मरग सरीर भी जोड़ दिया तीसरा जनवपन्डी जी के घर में हो गया याद फिर भी सारे जन्मों की बनी रही तो अब ये प्रसन इस बात पर होगे कि अब ब्रह्मन सरीर मिल गया है अब ब्रह्म ज्यान के लिए ब्रह्मन सरीर सर्वोत्तम है इसलिए अब ब्रह्म ज्यान प्राप्त करूंगा दुनिया के चक्र में बिल्कुल नहीं बजोंगा पर जहां पैदा होगे हैं वहां से निकलना तो पहले बड़ा मुश्किल होता है ऐसे थोड़ी जहां कोई निकलने की कोशिस करें तो परवार के लोग पकड़ लेते हैं कहा जा रहा बेटा तेरे बिना कैसे रहेंगे तो जंसार बड़ा बचित रहे भरत जी को पूर्व जन्मों की याद रही इसलिए दुनिया दाजमी में बिल्कुल नहीं फसे पर माता पिता बड़ा प्यार करते हैं अब इन्हों ने सोचा इनके जंजट से इन बचें कैसे तो अपने को बचमन से ही पागल सिद्ध करने लगे कोई कुछ कहे और यो कुछ जबाब ने कभी कोई एक अक्षर याद करके नहीं सुनाया दुनिया से बचने का सबसे बड़िया तरीका है पागल हो जाओ सच मुच नहीं दिखा बटे और दुनिया दारी को पागलपन दिखाओगे तो दुनिया वाले या तो खुद़े ही भगा देंगे या तुमारे बगल में कोई नहीं आए गए अरे पागल है, निकम्मा है, बरबाद हो गया, दुनिया स्वार्थ से बरी हुई है, यद स्वार्थ सिद्ध होगा तो दुनिया चिपकेगी, और किसी मतलब के न रह जाओ तो अपने आप दुनिया दूर भग जाएगी, छोड़ना नहीं पड़ेगा, दुनिया बारे आओ, मैं सीखूंगा आज, पिता जी ने एक सो आठ बार गायत्री मंत्र सुनाया, बेटा याद हो गया, बहुत पिता जी जब से आप मंत्र पड़ रहे हो, तब से इस बिल में 9999 चीटिया घुस गई, पिता जी का माता गरम, ना लाइक कहीं के चिंटियां किन रह तर इसकी मती बिलकुल खराब है, मा मूर्ख है, पिता जी ने नाम रख दिया जड़ भरत, भरत जी खुस हो गए, पागलपन की महर लग गई, तो अब न कोई साधी करने वाला है, न दुनिया में बसने बाले, मन में बड़े खुस हो गए, पिता जी पधार गए, माता जी भी पधार गई, गर में भाईया भावी रह गए, तो भावियां इन से बहुत जलने लगी, पड़ा पड़ा खाता रहता है, कितना साण जैसा मोटा पड़ रहा है, और काम के नाम पर पागलपन दिखा करके, मुक्त हो जाता है, भाईयों ने इसकी खटिया खेतों पर डाल दे यही रहा कर, घर में किसी मतलब का नहीं है तो, सो खेतों पर ही रहने लगे, एक दिन डकेतों के सरदार ने डकेतों से का देगो, मैंने संकल्ब किया है कि यद मेरे को बेटा हुगा, तो देवी मांकों में नर बली चड़ाओंगा, संयोग से उसको बेटा हुगा, डकेतों उसे का पकड़ के लाओ किसी आत्मी को मुझे बली चड़ानी है, डकेत रात में निकले, और तो कोई मिला नहीं, खेतों पर बैठे हुगे महाराज जी मिलके, जड़ भरत जी कोई पकड़ के लेके, इन्हों ने बिना किसी विरोध के आराम से उटके चल दिये, उनको पहले तो निलाया, खिलाया, और फिर देवी मा के मंदर में जाके बैठा दिया, बाबा करो दंडबत, तो जड़ भरत जी को कोई भी डर नहीं, कोई भी भय नहीं, क्योंकि सरीर को तो संत लोग चोला समझते हैं, जैसे कपड़ा है, एक बढ़ गया, दूसरा मिल जाएगा, तो जड़ भरत जी उसी विशुद्ध अपने आत्म स्वरूप का परचे जानते हैं, इसलिए सिर्जुका के देवी मा के चरणों में आराम से बैठे रहे हैं, पर देवी मा ने देखा, ओ, ओ, प्रम ज्यानी मेरे चरणों में सिर्जुका रहा है, और ये पापी लोग उसक सारे डकेतों की गर्दन को काट दिया, मुल दुरगा मिया कीजे, मंदर के अंदर का सारा नजारा बदल गया, जड़ भरत जी ने सिर्व उठा के उपर देखा, तो सब की गर्दन कटी पड़ी है, ओ, ओ, देवी मा ने बचा लिया हमको, लगता है अभी प्रारत दोर भी से से है, फुटके चल जी, ये होती है ब्रमग्यानियों की इस्तिति, ना डर, ना भय, ना आतंक, ना अपमान, साब दंदों से परे होता है, एक दिन राजा रहुगन पालकी में बैटके जा रहे थे, सत्संग सुनने के लिए कि अचानक एक कहार बीमार हो गया, अन्य साथिय उने का अब क्या करें, राजा ने का तो दूसरे को किसी को पकड़ो, सो जड़ भरजी दीख गए, कहा रहो ने का ये बाबा इदर आओ, सो लट चले आए कहो, बलपालकी में लग जाओ, राजा रहुगन, महराज बैटे है, तो जड़ भरजी ने कोई भिरोज नहीं किया, दर्दो कंदे पर, सो बीमार को हटा के बाबा को लगा लिया, जड़ भरजी आराम से चल पर, वो तो पहले चल रहे थे, सो अब चल रहे हैं, सरीर में उनकी कोई आ सकती नहीं, परन तो नीचे देखके चलते हैं, कि मेरे सरीर से कोई जीव जन्तू न मर जाए, सो चलते चल इन्होंने पैर रखा, पैर के नीचे चीटा दीख गया, चीटा को देखते एकदम उचल पड़े, बचाने के लिए, अब पालकी ढोने वाला चलान लगावे, तो पालकी का हल क्या होगा, ये उचले हो, पालकी डगमगाई, राजा की खोपड़ी चट, अब राजा का माथ सागरम हो गया, ए मूर्खो, पालकी चलाना नहीं आता मेरा, सिर्फ होड़ दिया, वो दंड दूँगा के जिंदी की वरियाद रखोगे, कहार घबड़ा गये, सरकार माप करना हमारी गलती नहीं है, ये मोटा तगड़ा बाबा जो अभी अभी लगा है, ये बहुत गड़ कर रहा है, मर मर के तो चलता है, और नजाने एकदम क्या हो जाता है, उचल पड़ता ही है, राजा ने का अच्छा, नीचे जहांक करके देखा, कौन है इमत बाला, जो नीचे निगा डाली तो जड़ भरजी परदर्ष्टी पड़ी, राजा मजा कोड़ाने लगा, अच्छ करके जब व्यंग बचन बोले, तब जड़ भरजी ने अपना मूँ खोला, और ऐसे सब्द बोले के रहुगण के पूरे हो सोड़ गए, अपने वास्तविक स्वरूप का परचे आज स्री जड़ भरजी ने दिया, अभी तक जिन्दिगी में नहीं बोले, तो आज ही क्यों बोले, तो संत तब बोलते हैं, जब उन्हें कोई उत्तम पात्र मिलता है, दूसरी बात, जड़ भरजी इसलिए भी बोले के बुरा बला जैसा भी सही पर इसका बार मैंने अपने कंदे पर उड़ा लिया है, तो संत जिसका बार उठाते हैं, उसका फिर कल्यान करके ही तो संत की महमा घट जाएगी, इसलिए जड़ भरजी बोल पड़े कल्यान करने के लिए पयोदितम व्यत्तम वेप्रलब्धम भरतु समेश्याद यदवीर भारह गंतुर यदिष्याद अदिगम्यमद्वा इवे तिरासव नवेदां प्रवारह राजन तुम किसे दंड देने की सोच रहे हो? मुझे तो तुम क्या दंड दोगे? क्योंकि न तुम्हें पतला हूँ ना ही मैं मोटा, न मैं पैदा होता हूँ ना ही मैं मरता ये सारे दंड तो सरीर के हैं मुझे आत्मा में ये कोई विकार नहीं, कोई दंड नहीं मैं तो दंड मुक्त परम विशुद्ध आत्मतत हूँ जिसका बिनास, जिसका जन, जिसका मरण कभी नहीं होता अब रहुगण का मा था घूमा कि ये बात हैं तो मैं वेदांतियों से सत्संग में सुनता था ये ब्रह्म ज्यानी कौन है जिसका जीवन में ज्यान उतरा हुआ है उपदेशक मैंने बहुत सनेख पर उपदेश उतरा हुगा तो इस महापुरस में देख रहा हूँ ध्यान से जब दुबारा देखा कंदे पर यग्योपवित दिखाई पड़ गया और जडभरत जी का जनेव देखते ही रहुगन तुरंद पालकी से कुन पड़ा चरणों में प्रणाम करके छमा मांगने देखा कस्त्वं मिगूडस्यरसीद्जाना विवर्स सूत्रम कतमो बदूत है शमा करें माराज आप कौन ब्रह्म ग्यानी है आपकी बाणी कितनी अद्भुत है आपके शब्दों में कितना अद्भुत आकरशन है आपने मेरे हिर्दे को जनकृत कर दिया आपका जनिव वतारा है कि आप ब्रह्म ग्यान से संपन्न कोई ब्रह्म ग्यानी है मैं माराज किसी से नहीं डरता पर ब्रह्मन के कुरोध से मुझे बहुत डर लगता है कृपा करके अपना परच्छे दे जडबरत जी बोले हम जो भी हैं गवड़ाने की हमसे कोई आवश्यक्ता नहीं ब्रह्मन तो हम आवश्य है और खतरनाग ब्रह्मन नहीं है डरो मत और जो बात करनी है निर्भीग हो के कहो तो रहू गणने का तो एक बात पूछना चाहूँगा सिर्फ क्या बोले आपने कहा कि मैं आत्मा हूँ सरीर नहीं इसलिए मुझे कोई कष्ट नहीं कोई भार नहीं ये बात मेरी समझ में नहीं आगी क्या समझ में नहीं आया तो रहू गण दर्ष्टांत देके बोला देखे महराज हमने चूला जलाया उस पर बटलो ही रखी उसमें पानी भरा और पानी में चावल डाल दी है तो पहले चूले की आग बटलो ही को गरम करेगी फिर बटलो ही का ताप पानी को गरम करेगा फिर पानी की उश्णता चावल को दीरे दीरे सिद्ध कर देगी पका कर भाद बना देगे तो जैसे आग की तपन चाबल तक पहुंच गई एक दूसरे के संपर्क से ऐसे ही जब सरीर में कष्ट होगा तो इंद्रियों को कष्ट होगा क्योंकि इंद्रियां सरीर में ही तो इस्तित हैं इंद्रियों को कष्ट होगा तो इंद्रियों के मालिक मन को भी कष्ट पहुंचेगा मन को कष्ट होगा तो सरीर में इस्थित आत्मा पर भी तो कष्ट का प्रभाव पड़ेगा कि ने आत्मा कहा है सरीर में तो जब सरीर में कष्ट है तो आत्मा को कष्ट नहीं होगा। यद आत्मा को कोई कष्ट नहीं होता तो हम क्यों रोते रहते हैं। हाई हम बड़े दुखी हैं, हम बड़े परेजान हैं, हमें बड़ा कष्ट है। अब ये रोने वाला सरीर है कि आत्मा तर्क किया रहुगण ने जडबरज जी हसते हुए बोले रहुगण हो तो तुम महा मूर्ख पर विद्वानों में बैठ बैठ के आत्म तक तुम की बातें करना जीग लिया तुम कुछ नहीं जानते हैं अच्छा मारा तो आप समझाइए जडबरज जी बोले राजन तुमने जो दृष्टान ते दिया आग पानी चावल बटलो ही इन सब का इस सब सावयव पदार्त हैं और घटा रहे हो तुम निरवयव आत्मत्त्त के साथ अरे भाई चावल बहात आदी जो हैं इनको देख लो पकड़ लो छू लो क्योंकि ये अवयव हैं सावयव पदार्त हैं ना इसलिए देखा छूआ जा सकता है परंतो आत्मा को कोई देख सकता है क्या है आत्मा को कोई छू सकता है क्या है सरी से जब आत्मा जाता है तो आत्मा को आते जाते कोई देखता है क्या अरे आत्मा परम सुक्ष मतत्व है आकास की तरह जैसे आकास व्याप्त है कोई आकास को ना पकड़ सकता है ना आकास को जला सकता है और नए आकास को काट सकता है, जैसे आकास परम सुक्ष्मृत्त होने के नाते, उसका कोई कुछ नहीं बिगाढ़ सकता, ऐसे ही आत्मा आकास बत परम सुक्ष्म हैं, इसलिए, नैनम छिंदन की सस्त्राई, नैनम दह तीपवकह। इसलिए आत्मा का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता वो परम अभिनासी तत्व है ऐसा अद्भुत आत्मतत्त्तु काउँ प्रतिबादन किया कि रहुगण के हो सोड़ गए चरणों में गिर गए महाराज आपके बचनों ने मेरे अज्ञान के कपाट हटा दिये प्रह्मन परिक्षित बोले मारा थोड़ा भूगल खगुल के बारे में भी कुछ बताईए तो जुकदेव जी कहते हैं साथ दीप साथ समुद्र चम्मू दीप के नव खंड नव खंडों में भगवान का भिन भिन बास नव खंडों में जो अजनाव खंड है इसी का नाम भारत भू बास में नर नारण रिसी बद्री विशाल में बेराजते हैं देवर्शी नारद उनकी उपासना करते हैं भारत ही कर्म भूमी है बांकी साथ भोग भूमी इसलिए इस कर्म भूमी भारत भरस में ही भगवान के सारे अवतार हुए हैं भारत की गवरब गाथा गाई और गंगा जी में गोता लगाने के लिए जितने कदम चल करके जीव जाता है उतने ही कदम कदम पर उसे बड़े-बड़े यग्यों का फल सहजता से ही प्राप्त हो जाता है परिक्षित ने पूछा महाराज अब खगोल के बारे में भी बताईए सुखदेग जी बोले साथ लोक नीचे साथ लोक उपर नीचे के लोक हैं अतल बितल सुतल तलातल महातल रसातल और पाताल उपर हैं भू भुवा स्वह मह जन तप और सत्य चौदै भवनात्मक संपून प्रमान्ड पचास करूड योजन के छित्रपल में याप कर लाएं अब समया भाव में उसका विस्तार नहीं हो पारा क्योंकि प्रहलाज जी के प्रक्षित चरित्र तक हमें पहुंचने हैं परिक्षित ने पुने प्रश्न किया भगवन ये बताओ कि मरने के बाद पापी जो नरक में जाते हैं वो नरक के दर हैं तब सुखदेव जी वले प्रतिवी से 99,000 योजन नीचे यमपुरी है जिसमें 28 महा नरक होते हैं तामिस्त्र अंध तामिस्त्र रौरव महा रौरव आदी महा नरकों में जीव को भयंकर यातनाएं भोगने परती हैं जो दूसरों की धनसंपत्ती चुरा के भाग जाते हैं ऐसे चौरों को तामिस्त्र नरक में डाला जाता है यहां तामे के समान आग में तपी हुई भूमी पर उन पापियों को दोडाया जाता है गर में आई हुए अच्तियों को जो कुरुद वरी आँकों से देखता है कि अब कौन रोटी बना के घबागे ऐसे ग्रहस्तों को बज्र तुन नरक में जाना पड़ता है जहां गीध उनकी आँख निकाल के खाते हैं काप गए परिक्षत महराजी तो आप खतरनाक बात बता रहे हैं यद हमसे कोई पाप बन गया तो क्या नरक में ऐसी है यात्ना भुग नहीं पड़ेगी सुकदेव जी बोले बिलकुल पक्ति तो महरा यसा नहीं हो सकता हमसे कोई पाप धोके से हो गया और हम नहीं जाना च पास्त्र विधी से प्राश्चित कर ले तो पाप मुक्त हो जाए तो जितने पाप हैं उतने प्राश्चित भी हैं परिक्षत बोले यह जंजट वाली बात है अब एक एक पाप का एक प्राश्चित कोई कहां तक करेगा प्रभो मुझे तो कोई ऐसा प्राश्चित बता दो जो सारे पापों को धोडाल है सुखदीब जी कहते हैं सुनो भगवान नहीं जो सरीर दिया है न ये सुन्दर निर्मल चादर है कपड़ा अग कपड़ा निर्मल है कोई भी दाग लग जाए तो तुरंद साफ कर दो तो कपड़ा चमकता रहे पर दाग पर दाग लगते गए स नहीं असाब करना तो पाप बने और तुरंद प्राश्चित करे तो जीवन निर्मल बना रहेगा और पाप पर पाप करते गई प्राश्चित नहीं किया और फिर दोभी घड़ बनाके भगवान नर्कों की दिवस्ता करी है यमराज मार मार के डंडे सारा पापों के डाग परन्तु हम तुमें एक ऐसा साबुन बताए देते हैं जिसे सारे पापों के डाग दुल जाते हैं परिश्चत बोले तो बहुत महगा होगा ऐसा साबुन बोले नहीं महगा नहीं बिल्कुर एक दम सस्ता सरल सहज है तो बहुत सस्ता पर है इतना पावर्फुल के एक बार तुमने रगड दिया इस साबुन को अपने तनकी चादर में तो बड़े बज से बड़े दाग डूणते ही रह जाओ सारे पापों के दाग दूल जाते हैं महारा ज़र बताओ तो वो साबुन कौन सा है नोट करो केचित के वलया भफत्या वासुदेव परायना अघंधुन बंति कास्ने न परीक्षत जैसे वबन भासकर सूरी के उदय होते ही सारा अंदकार नश्ट हो जाता है ऐसे ही भगवन नाम का गान करते ही जीव के जन्म जन्मांतरों के पाप उसी पल बसमी भूत हो जाते हैं परीक्षत बोले तो महाराज ये तो आपने बड़ी गजब की बात बताई बगवान के नाम का सावुन लगाते हैं सारे पाप बसम महाराज सची कह रहे हो कोई प्रमान है आपके पास ऐसा आज तक ऐसा कभी हुआ है सुखदेव जी बोले प्रामानिक प्रसंग सुनाते हैं अजामिल नाम का एक ब्रहमन था माता पिता का भक्त बड़ा विद्वान था पर जंगल में समिधा बीनने गया लकड़ी चुंते चुंते एक सुद्र को सरोबर के तड़ पर एक किसी गणिका के साथ वैस्या के साथ रमन करते देखा और उस गणिका के हाओ भाओ में ये भी प्रभावित हो गया और हमेशा के लिए उसके साथ चला गया घर परिवार पत्नी पुत्र सब को त्याक कर उसी वैस्या का दास बन के रहने लगा चोरी डकेती डाल डाल करके उसको धन देता है उस गणिका से इसने दस पुत्रों को जन्म दिया और दसमे पुत्र का नाम एक संत के कहने से इसने नाराइन रख लिया जब इसका म्रत्युकाल आया और काले काले यमदूत इसे पकड़ने आये तो डरके मारे ये अपने बेटे को बुलाने लगा बेटा नारण बचाओ बेटा नारण इधर आओ जो ये सब्द इसके मुँझे निखिला दूरे क्रीडन का सक्तम पुत्रम नारायना भयं प्लावते नस्वरोडो चै आजुहाव कुलेंद्रिय है पूरी तागत से बोला बेटा नारण बचाओ तुरंत चार पारसद भगवान के प्रगट हो गए मार यमदूतों में धक्का काल पास से मुक्त कर दिया अजामिल अब यमदूत विश्नुदूतों से लड़ बैठे क्यों भाई तुम चार चार चमकीले चमकीले कहां से चले आए तो विश्नुदूतों ने का तुम काले के लूटे कहां से आ गए यमदूतों ने का हमें नहीं जानते हैं यमराज के सेवक हैं पापियों को पकड़ने का काम करते हैं आपका परचे विष्णु दूत बोले तो तुम हमको नहीं जानते हैं हम नारण के दूत हैं नारण को पुकारने वालों को ले जाने का काम हमारा है इसने नारण को पुकार रहा हम आगे यमदूतों ने का तुम्हे दोका हो रहा है ये अपने बेटे नारण को पुकार रहा है इसके बेटे का नाम है विश्णु दूतों ने का इसके बेटे का नारण नाम चार साल पहले रखा गया है हमारे मालिक का नारण नाम अनादिकाल से है तो बोलो ये नाम किसका मानोगे बेटे का या हमारे मालिक का इसलिए मूल रूप में तो हमारे प्रभू का ही नाम हुआ की नहीं एक बात कान गोल के सुन लो यम्दूतो वस्तू सक्ती ग्यान की अपेक्षा नहीं रखती वस्तू में जो सक्ती है उसका तुम्हें ग्यान हो या नहो पर वस्तू की सक्ती तो अपना काम करके रहेगे तार में करेंट है ग्यान हो या नहो छू लिया तो करेंट तो लगके ही रहेगा जहर में मारने की सक्ति है ग्यान हो या नहो पर जहर पी लिया तो मर के ही रहोगे अमरत में अमरत्य की सक्ति है ग्यान हो या नहो पर अमरत्य पी लिया तो अमर हो के ही रहोगे अगनी में दाहकत्य की सक्ति है इसका ग्यान हो या नहो पर आग शूली तो जल के ही रहोगे क्योंकि वस्तू की सक्ति अपना काम करेगे तुमारे ग्यान से कोई भर्ग नहीं पड़ता हो तो अच्छा नगा तो बिना ग्यान के आग को छूलो तो जलना ही पड़ेगा बिना ग्यान के जहर को पीलो तो मरना ही पड़ेगा ऐसी बिना ग्यान के भी भगवन नाम को जपलो तो तरना ही पड़ेगा भगवन नाम की सक्ती जो तारक है उसके ग्यान की तुमें योगिता है तो ठीक, ना भी जानकारी हो तो नाम तो तुम्हें तार देगा, ये नाम की सक्ती का चमतकार है, इसलिए कैसे भी जबो, ज्यान हो बहुत अच्छा, ना हो तो भी अन जाने में भी जबोगे, तो भी कल्यान होगा, इसलिए को स्वामी जी कहते हैं, भाय कुभाय अनक आलस हो, नाम जबत मंगल दिस दस हो, कहो कहा लगी, नाम बढ़ाई, कहो कहा लगी, नाम बढ़ाई, राम नस कही, नाम बुरदाई, कहो कहा लगी, नाम खडाई, नाम बढ़ाई, नाम बढ़ाई, नाम बढ़ाई, भगवन नाम की अपूर्व महमान यम के दूत फिर भी नहीं माने विश्न दूतों ने वो दुनाई करी के भागते ही नजर आए अजामिल ने ये बातें सुनी तो बहरा के हो गया और गंगा के तट हरे दुआर में भगवन नाम जबता जबता परम नाम को प्रस्तान करें यम दूतों ने जाकर के यमराज से सिकाथ कर दी माराज आज के बाद आपकी नोकरी नहीं करेंगे क्या हो गया भाई? बोले आप नहीं भेजाता उस पापी को पकड़वाने के लिए? पकड़ में तो आया नहीं पिट के ही आना पड़ा हमको किसने पिटा? बोले वहाँ पर चार लोग चले आए और कहते हैं ये हमारा सेवक है इसने हमारे स्वामी नारण को पकारा है इतना सुनते ही दोड़ के यमराज ने मूँ पे हाथ रख दिया यम दूतों से का भईया ये नाम अब लिया सुलिया दोबारा अपने मूँ से मत लेना क्यों क्या हो गया मारे बोले ये प्रभू का मंगल में नाम है जिसे तुम अभी अभी ले रहे थे और कहीं जोड़ से दो चार बार तुमने चिला करके ये नाम लिया और ये नरक में पढ़े हुए पापियों के कान में आवाज पढ़ गई तो मेरा तो सारा कारूब आ रही ठपो हो जाएगा भगवन नाम के प्रताब से पाप मुक्त होके इनको बेजना पढ़ेगा परम नाम मेरा तो सारा नरक सूना पढ़ जाएगा बिवस्ता चौपट हो जाएगी इसलिए भईया पैटॉल पंप के जामने माचे जलाना खतरना दूरही रगो तहीं आग न पकड़ ले ऐसी पापियों के बीचे में भगवन नाम न मतलो नहीं तो सारे पापी मुक्त हो जाएगे यहम दूतों ने का तो हमें जगडे में नहीं पढ़ना हमें तो सीधी सीधी एक बात बता दो कि हम किसको पकड़ने जाया करें यहम राज बोले नोट करो जिहुवान भक्ति भगवद गुण नाम धेयम चेतस्चनस्मरतितच्चनान अरभिंदम कृष्णायनो नमतियद शिरहिक दाति आनान यद्भमसतो कृतबेश्णु कृत्यान